दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार के युवाओं के लिए खुशखबरी। इसी माह बीएसएससी निकालेगी ग्रेजुएट इंटर लेवल पर बम्पर बहाली। जी हां, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले युवक युवतियों के लिए खुशखबरी है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग जल्द ही थर्ड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम और दूसरी इंटर स्तरीय परीक्षा का आयोजन करेगा। इनके लिए विज्ञापन का प्रकाशन इसी महीने के अंत तक होगा। आपको बता दें कि थर्ड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम के लिए अब तक 1905 जबकि दूसरी इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए छह सौ चौरासी रिक्तियां आई है। हालांकि आयोग के सूत्रों की माने तो पिछली बार की तरह थर्ड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम की वैकेंसी 3000 के आसपास रहने वाली है। अभी रिक्तियों की संख्या में कमी की बड़ी वजह कई विभागों द्वारा नहीं भेजा जाना है। बड़ी खबर, बिहार में बढ़ रहा खतरा, हर 10 मिनट में 13 लोग हो रहे हैं पॉजिटिव। जी हां, बिहार में कोरोना की दूसरी लहर बड़ी तेजी से फैल रही है। आपको बता दें कि देश भर में कहर बरपाने वाला कोरोना अब बिहार में भी अपना विकराल रूप धारण करते जा रहा है। बिहार सरकार की ओर से जारी ताज़ा आंकड़े के मुताबिक हर 10 मिनट में 13 लोग कोरोना पॉजिटिव हो रहे हैं। राजधानी पटना का हाल सबसे बेहाल है, जहां पिछले 24 घंटे में 743 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। बिहार में जानलेवा हुई संक्रमण की रफ्तार, पिछले 24 घंटे में 1911 संक्रमित मरीज, 4 की मौत, पटना में सबसे ज्यादा मामले। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार जानलेवा हो गई है। पिछले 24 घंटे में बिहार में 19 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जबकि पटना में 743 नए मरीज मिले हैं। राजधानी में बुधवार को 522 संक्रमित मिले थे। मरीजों की बढ़ती संख्या से प्रदेश की स्थिति खराब हो रही है। पटना के बाद गया और भागलपुर में भी कोरोना नियंत्रण से बाहर हो रहा है। मुजफ्फरपुर के साथ प्रदेश के कई बड़े जिलों में डराने वाला आंकड़ा सामने आया है। संक्रमित की बढ़ती संख्या से एक्टिव मामलों की संख्या 7,504 तक पहुंच गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में 4 लोगों की मौत भी हो चुकी है। पिछड़ी जाति के बच्चों के लिए बिहार के 8 जिलों में बनेंगे 10 छात्रावास। जी हां, राज्य सरकार पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के शैक्षणिक, आर्थिक एवं सामाजिक विकास के लिए कई योजनाएं चला रही है ताकि इस वर्ग के बच्चे बेहतर पढ़ाई कर सके। पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए गोपालगंज में 2, बक्सर में 1, नवादा में 2, पूर्णिया में 1, अरवल में 1, सहरसा में 1, अररिया में 1 एवं नालंदा में 1 यानी कुल दस छात्रावास बनाए जाएंगे। इसकी मंजूरी के लिए केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजा गया है। स्वीकृति के बाद इन जिलों में छात्रावास का निर्माण शुरू हो जाएगा। अत्यंत पिछड़े वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए प्रत्येक जिले में सौ बेडों वाला जननायक कर्पूरी ठाकुर छात्रावास उनतीस जिलों में है, जहां लगभग दो हजार छात्र छात्राएं हैं। बिहार में दूसरे राज्यों से आने वाले यात्रियों को दिखानी होगी निगेटिव रिपोर्ट, जांच के बाद ही जाएंगे घर। जी हां, दूसरे राज्यों से बिहार आने वाले यात्रियों के रेलवे स्टेशन पर 24 घंटे थर्मल स्क्रीनिंग व कोरोना जांच की जाएगी। इसके बाद ही यात्रियों को घर जाने की अनुमति मिलेगी। बाहर से आने पर यात्री को कोरोना जांच रिपोर्ट दिखानी होगी। इसके बाद यात्री सीधे अपने घर जा सकेंगे। अगर यात्री बिना कोरोना जांच नेगेटिव रिपोर्ट लिए हाजीपुर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से उतरता है तो उसके लिए कोरोना जांच कराना अनिवार्य होगा। महाराष्ट्र, दिल्ली, पंजाब सहित अन्य राज्यों से बस या ट्रेनों से आने वाले यात्रियों की कोरोना जांच कराई जाएगी। ज्ञात हो कि अभी भी रेलवे स्टेशन एवं बस पड़ाव पर कोरोना जांच की सुविधा उपलब्ध है, लेकिन कोरोना जांच सख्ती से कराने के लिए जिला प्रशासन, रेल प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग संयुक्त रूप की तैयारी की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रेलवे स्टेशन पर तीन शिफ्ट में 24 घंटे डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों की टीम शुक्रवार से तैनात होंगे। पटना समेत कई जिलों में कोरोना वैक्सीन का स्टॉक खत्म, टीकाकरण के लिए आए लोग निराश लौटे। जी हां, पटना समेत बिहार के कई स्थानों पर कोरोना वैक्सीन का स्टॉक कम पड़ गया है। कई जिलों में वैक्सीन है ही नहीं। वहीं पटना में भी स्टॉक कम पड़ने के कारण चुनिंदा लोगों को ही वैक्सीन दी गई। बिहार सरकार को वैक्सीन के नए खेप का इंतजार है। अगर भारत सरकार से नई खेप नहीं पहुंची तो आज से स्थिति और खराब होगी। दरभंगा में वैक्सीनेशन का काम पूरी तरह से ठप हो गया है। इसके अलावा दानापुर के रेलवे अस्पताल में वैक्सीन पूरी तरह खत्म होने के कारण कल वैक्सीनेशन का काम नहीं हो पाया। हालांकि कुछ अस्पतालों में पहले से स्टॉक मौजूद था, लिहाजा वहां वैक्सीनेशन का काम चला। सीएम नीतीश ने राज्यवासियों के नाम लिखी चिट्ठी, बोले बिहार में दो करोड़ इकचालीस लाख से ज़्यादा टेस्ट हुए, रिकवरी रेट भी राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा। कोविड के बिहार में लगातार बढ़ रहे नीतीश कुमार ने बिहार वासियों के नाम पत्र लिखा है। सीएम ने राज्य सरकार की तैयारियों को बताते हुए लोगों को आश्वस्त किया है। साथ ही लोगों से कोविड नियमों का सख्ती से पालन करने की भी अपील की है। सीएम ने जानकारी दी है कि अब तक बिहार में दो करोड़ इकचालीस लाख से ज़्यादा कोविड टेस्ट किए जा चुके हैं। बिहार में दस लाख की जनसंख्या पर अब तक एक लाख अठासी हज़ार आठ सौ चार टेस्ट किए गए हैं, जो राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है। बिहार में कोरोना की रिकवरी रेट संतानवे दशमलव अंठावन प्रतिशत है, जो राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है। इसके साथ ही सीएम ने कहा कि हालात को देखते हुए सार्वजनिक कार्यक्रम रद्द कर दिए गए हैं। साथ ही रेलवे स्टेशन और बस अड्डों पर जांच बढ़ा दी गई है।
मुख्यमंत्री के साथ बैठक में PMmodi बोले, मनाए टीका उत्सव, संपूर्ण लॉकडाउन को लेकर कही ये बात। जी हां, PMmodi ने मुख्यमंत्री के साथ बैठक में टीका उत्सव मनाने की अपील की है। उन्होंने कहा कि 11 अप्रैल को ज्योतिबा फुले जी की जन्म जयंती है और 14 अप्रैल को बाबा साहेब की जन्म जयंती है। उस बीच हम सभी टीका उत्सव मनाएंगे। साथ ही PMmodi ने कहा कि हमारा प्रयास होना चाहिए कि इस टीका उत्सव में हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेट करें। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि फिलहाल संपूर्ण लॉकडाउन की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि हमें नाइट कर्फ्यू की जगह कोरोना कर्फ्यू शब्द का इस्तेमाल करना चाहिए, लोगों में इससे सही संदेश जाएगा। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर बड़ा फैसला, सभी जिलों के डीएम को दिया गया यह निर्देश। जी हां, बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारी प्रशासनिक स्तर पर तेज कर दी गई है। इसी बीच नीतीश सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। सरकार के इस बड़े फैसले से प्रशासनिक कर्मियों को थोड़ी राहत मिली है। सरकार ने इस बार पुराने आरक्षण के आधार पर ही पंचायत चुनाव कराने का निर्णय लिया है। बिहार सरकार ने सभी जिलों के डीएम को आदेश दिया है कि वार्ड से लेकर जिला परिषद तक आरक्षण नियमावली के अनुसार जो भी सीट आरक्षित है उसकी सूची 48 घंटे के अंदर पंचायत स्तर तक सार्वजनिक कर दिया जाए, ताकि किसी भी उम्मीदवारों को नामांकन करने में कोई परेशानी नहीं हो। लालू ने जमानत के लिए फिर दायर की याचिका, आधी सजा काटने की मियाद 9 अप्रैल को हो रही है पूरी। जी हां, चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद ने झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर जमानत देने का आग्रह किया है। उनकी तरफ से अधिवक्ता देवर्षि मंडल ने जमानत याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि लालू प्रसाद ने दुमका कोषागार मामले में सजा की आधी अवधि जेल में काट ली है, इस आधार पर उन्हें जमानत दी जाए। लालू के वकील मंडल ने बताया कि 19 फरवरी को हाईकोर्ट ने लालू प्रसाद की जमानत को यह कहते हुए खारिज कर दिया था कि उनकी सजा की अवधि के एक माह उन्नीस दिन कम थी। 9 अप्रैल को लालू प्रसाद सजा की आधी अवधि पूरी कर रहे हैं। इस मामले में सीबीआई कोर्ट ने लालू प्रसाद को सात साल की सजा सुनाई है। बिहार विधानसभा में विधायकों के साथ दुर्व्यवहार के दोषी पुलिस कर्मियों के खिलाफ होगी कार्रवाई, आईजी को स्पीकर ने दिया निर्देश। जी हां, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि लक्ष्मण रेखा लांघने की अनुमति किसी को नहीं दी जा सकती है, चाहे वह विधायक हो या पुलिस प्रशासन के अधिकारी। बीते 23 मार्च को विधायकों संग पुलिस की हाथापाई मामले को लेकर गुरुवार को विधानसभा में एक अहम बैठक हुई। बैठक में स्पीकर ने पटना प्रमंडल के आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल और पटना रेंज के पुलिस आईजी को विधायकों के साथ हुए दुर्व्यवहार मामले में साक्ष्य के आधार पर जांच कराने का निर्देश दिए। उन्होंने सदस्यों से किए गए दुर्व्यवहार के दोषी पुलिसकर्मियों की पहचान कर साक्ष्य के आधार पर जांच करते हुए उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई करने का निर्देश आयुक्त तथा आईजी को दिया। विधानसभा परिसर में विधानसभा सुरक्षा प्रहरी की काफ़ी कमी रहने पर मार्शल के साथ बिहार पुलिस के जवानों की प्रतिनियुक्ति की गई थी। बिहार के अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए खुशखबरी, नौकरी को लेकर पटना हाईकोर्ट से बड़ी राहत। जी हां, बिहार के विभिन्न सरकारी स्कूलों में अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए खुशखबरी है, अभी वह नौकरी करते रहेंगे। दरअसल पटना हाईकोर्ट ने इस मामले को हाल ही में संज्ञान में लिया। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार और संबंधित दूसरी एजेंसियों को छह हफ्तों में जवाब देने के लिए कहा है। इस केस से प्रभावित अप्रशिक्षित शिक्षकों की संख्या ढाई से तीन हजार के बीच है। जानकारी के मुताबिक यह वह शिक्षक है जिनके इंटर में पचास फीसदी अंक नहीं होने के कारण एनआईओएस ने अभी ट्रेन घोषित नहीं किया था। साथ ही एनआईओएस के डीएलएड की डिग्री के लिए परीक्षाएं दे चुके हैं, केवल रिजल्ट आना बाकी है। एनआईओएस ने रिजल्ट इस आधार पर रोक रखा है कि इन शिक्षकों के इंटर में पचास फीसदी मार्क्स नहीं थे। जानकारों का कहना है कि जब इन अप्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति हुई थी तब पचास फीसदी अंक की बाध्यता नहीं थी। एक देश एक मजदूरी एक समान मनरेगा मजदूरी करने की पहल बिहार के मंत्री करेंगे केंद्र से। जी हां, बिहार सरकार इस कोशिश में लगी है कि मनरेगा के तहत दी जाने वाली मजदूरी पूरे देश में एक समान हो।
बात।
अभी प्रत्येक राज्य में मनरेगा जॉब कार्ड धारकों को अलग अलग दर पर भुगतान किया जा रहा है। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार इस संबंध में पहल कर रहे हैं। वह दिल्ली दौरे के दौरान केंद्र सरकार से इस मसले पर बात करेंगे। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना का आवेदन अब 23 अप्रैल तक, अंतिम सूची का प्रकाशन 10 मई को। जी हां, मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत 50 प्रतिशत सब्सिडी पर अपनी गाड़ी खरीद कर रोजगार के इच्छुक है तो आपके लिए अभी अवसर खत्म नहीं हुआ है। इस योजना के आठवें चरण की समयावधि में विस्तार किया गया है। आवेदन की अंतिम तिथि 8 अप्रैल से बढ़ाकर 23 अप्रैल तक दी गई है। 10 मई को अंतिम सूची का प्रकाशन किया जाएगा। परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने बताया कि कोरोना या अन्य कारणों से इच्छुक आवेदक आवेदन करने से वंचित रह गए थे, उन्हें आवेदन करने का एक और मौका दिया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आवेदन बिहार परिवहन निगम के ऑफिशियल वेबसाइट परिवहन डॉट गवर्नमेंट डॉट इन पर जाकर कर सकते हैं। और अंत की बड़ी खबर, केंद्र सरकार की स्क्रैप पॉलिसी के तहत बिहार में करीब डेढ़ लाख गाड़ियां होगी सड़क से बाहर। फिटनेस जांच के लिए बिहाटा में खुलेगा केंद्र। राज्य को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए राज्य सरकार इलेक्ट्रिक बैटरी व सीएनजी से चलने वाली गाड़ियों को बढ़ावा दे रही है। सरकार व्यावसायिक वाहनों में अनुदान भी दे रही है ताकि लोग पुरानी गाड़ियों को सीएनजी में कन्वर्ट कर ले। वहीं विभाग सड़क से पुरानी गाड़ियों को हटाने के लिए बिहाटा में निरीक्षण एवं प्रमाणीकरण केंद्र खोलेगा। इस केंद्र के माध्यम से ही पुरानी गाड़ियों को सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि वह सड़कों पर चलने के योग्य है या नहीं। बिना इसके सर्टिफिकेट के लिए कोई सड़क पर गाड़ी नहीं चला पाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार के सबसे लंबी नदी कौन सी है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
आज।